हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल educated भारत में। दोस्तों आज हम World History का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं जो है द्वितीय विश्व युद्ध। इससे पहले भी हमने World History के बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑलरेडी देख लिए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिए क्योंकि वो सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आज का ये जो हमारा वीडियो है यहाँ भी आपको 40 MCQs explanation के साथ मिलने वाले हैं, तो ये वीडियो भी बहुत ज्यादा स्पेशल है। इस वीडियो को जरूर देखिए और इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को द्वितीय विश्व युद्ध कहाँ से शुरू हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं इसलिए प्लीज वीडियो को एंड तक देखते रहिए क्योंकि हो सकता है आपके अपकमिंग एग्जाम में यहीं से कुछ पूछ लिया जाए। देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए, यूरोप। 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को द्वितीय विश्व युद्ध यूरोप से शुरू हुआ था। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को यूरोप में शुरू हुआ। यह तब शुरू हुआ जब जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया। जवाब में ग्रेट ब्रिटेन और जर्मनी ने 3 सितंबर को जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा की। द्वितीय विश्व युद्ध दुनिया के इतिहास का सबसे बड़ा और विनाशकारी युद्ध था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चला? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, 1939 से 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध चला था। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध 1939 में शुरू हुआ और 1945 तक चला। यह संघर्ष एक वैश्विक युद्ध था जिसमें कई देश शामिल थे और मुख्य रूप से दो प्रमुख गठबंधनों, मित्र राष्ट्रों और धुरी शक्तियों के बीच लड़ा गया। इसकी शुरुआत 1939 में पोलैंड पर जर्मन आक्रमण के साथ हुई और 1945 में संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए जाने के बाद जापान के आत्मसमर्पण के साथ समाप्त हुई। युद्ध का दुनिया पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा जिसके परिणाम स्वरूप लाखों लोगों की जान चली गई और व्यापक विनाश हुआ। तो द्वितीय विश्व युद्ध जो है बहुत ही विनाशकारी था। यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। दो विरोधी सैन्य गठबंधनों को क्या नाम दिया गया? ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ए, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। ये दो विरोधी सैन्य गठबंधन थे। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान दो विरोधी सैन्य गठबंधनों को मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्रों के नाम से जाना जाता था। मित्र राष्ट्रों में संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और सोवियत संघ जैसे देश शामिल थे जिन्होंने धुरी शक्तियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। धुरी शक्तियों में जर्मनी, इटली और जापान शामिल थे जिन्होंने अपने क्षेत्र और प्रभाव का विस्तार करने के लिए एक गठबंधन बनाया। ये दोनों गठबंधन युद्ध में शामिल प्रमुख शक्तियों और उनके संबंधित लक्ष्यों और विचारधाराओं का प्रतिनिधित्व करते थे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोनों ही गठबंधन, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। नेक्स्ट, विश्व युद्ध में शामिल लोगों की दर्ज जनसंख्या कितनी थी? बहुत पूछा गया क्वेश्चन। सही आंसर हो जाएगा ए, 100 मिलियन से भी ज्यादा। द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल लोगों की दर्ज संख्या सौ मिलियन से भी अधिक थी। देखिए, विश्व युद्ध में शामिल लोगों की दर्ज आबादी सौ मिलियन से अधिक थी। इससे पता चलता है कि युद्ध से बड़ी संख्या में लोग प्रभावित हुए, जो इसके वैश्विक पैमाने और प्रभाव को दर्शाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, आपको याद रखना है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक जरूर कीजिए, आपका लाइक बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है और प्लीज इसे कम से कम अपने पांच एजुकेशनल ग्रुप में जरूर शेयर कीजिए। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध में कौन से देश शामिल थे? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, ये सभी, यानी कि ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, जर्मनी, ये सभी शामिल थे द्वितीय विश्व युद्ध में। द्वितीय विश्व युद्ध देशों के दो समूह के बीच लड़े लड़े गए थे। एक तरफ धुरी राष्ट्र थे जिनमें जर्मनी, इटली और जापान शामिल थे। दूसरी ओर मित्र राष्ट्र थे जिसमें Britain, France, Australia, Canada, New Zealand, भारत, Soviet संघ, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल थे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। द्वितीय विश्व युद्ध के प्रमुख कारण क्या थे? ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा डी, ये सभी, यानी कि फासीवाद का ये उदय, वर्साई की संधि द्वारा जर्मनी के साथ कठोर व्यवहार और मेनली जो वर्साई की संधि के जितने भी पॉइंट थे वो सभी, है ना। तो ये कारण था किसका? द्वितीय विश्व युद्ध का। द्वितीय विश्व युद्ध के कुछ मुख्य कारण है। वर्साई की संधि ने जर्मनी और मित्र देशों के बीच प्रथम विश्व युद्ध को समाप्त कर दिया। चूंकि जर्मनी युद्ध हार गया था, इसलिए यह संधि जर्मनी के विरुद्ध बहुत कठोर थी। जर्मनी को मित्र राष्ट्रों द्वारा युद्ध में हुए नुकसान की जिम्मेदारी स्वीकार करने के लिए मजबूर किया गया था। यह भी एक रीजन था द्वितीय विश्व युद्ध का। नेक्स्ट, जर्मनी के किस देश पर आक्रमण से द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सही आंसर हो जाएगा सी, पोलैंड। ठीक है, जर्मनी के पोलैंड से आक्रमण पर द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ था। देखिए, सोवियत संघ की तटस्थता हासिल करने के बाद हाँ जर्मनी ने 1 सितंबर 1939 को पोलैंड पर आक्रमण करके द्वितीय विश्व युद्ध शुरू किया। ब्रिटेन और फ्रांस ने सितंबर में जर्मनी पर युद्ध की घोषणा करके इसका जवाब दिया था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि किससे शुरू हुआ है। जब जर्मनी ने पोलैंड पर हमला किया तभी से द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंग्लैंड के नेता कौन थे? तो यहाँ पर सही आंसर इसका हो जाएगा बी, विंस्टन चर्चिल। ठीक है, विंस्टन चर्चिल का नाम आपको याद रखना है। ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे इंग्लैंड के नेता थे। द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत में सितंबर 1939 में Winston Churchill Neville Chamberlain Great Britain के प्रधानमंत्री थे। मई 1940 में विनाशकारी नॉर्वेजियन अभियान के बाद चैम्बरलेन ने इस्तीफा दे दिया और विंस्टन चर्चिल प्रधानमंत्री बन गए थे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। द्वितीय विश्व युद्ध की जर्मन सेना का नेता कौन था? ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा ए, एडोल्फ हिटलर। द्वितीय विश्व युद्ध की जो जर्मन सेना थी उसका नेता था एडोल्फ हिटलर।
National Socialist German Workers Party या नाजी पार्टी के तानाशाह नेता थे, जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन सेना की कमान संभाली थी। एक कट्टर राष्ट्रवादी, सैन्यवादी, नस्लवादी और यहूदी विरोधी हिटलर 1933 में जर्मन के जर्मनी के चांसलर बने और जल्द ही जर्मनी को एक अधिनायकवादी फांसीवाद राज्य में बदल दिया। 1945 में जर्मनी के आत्मसमर्पण से ठीक पहले अपनी आत्महत्या तक हिटलर ने जर्मनी की जर्मनी में सत्ता बरकरार रखी थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है हिटलर, आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा देश मित्र राष्ट्रों का सदस्य नहीं था? सही आंसर हो जाएगा सी, जापान। इनमें से जो जापान था ये मित्र राष्ट्रों का सदस्य नहीं था। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध धुरी राष्ट्र Germany, Italy, Japan, Hungary, Romania, Bulgaria बनाम मित्र राष्ट्र America, Britain, France, USSR, Australia, Belgium, Brazil, Canada, चीन, Denmark, Greece, Netherland, New Zealand, Norway, Poland, दक्षिण अफ्रीका, युगोस्लाविया। ये सारे नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, कोई भी नाम देकर पूछ लिया जाएगा कौन मित्र राष्ट्र में था, कौन धुरी राष्ट्र में था, इसलिए आपको ये याद रखना है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सोवियत संघ का नेता कौन था? सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, जोसेफ स्टालिन। बहुत पूछा गया क्वेश्चन है कि सोवियत संघ का नेता कौन था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, तो वो था जोसेफ स्टालिन। जोसेफ स्टालिन 1929 से 1953 तक ये तानाशाह थे। कहाँ के? यूएसएसआर के। स्टालिन के तहत सोवियत संघ एक किसान समाज से एक औद्योगिक और सैन्य महाशक्ति में बदल गया था। हालांकि उसने आतंक से शासन किया और उसके क्रूर शासन के दौरान उसके अपने लाखों नागरिक मारे गए थे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जोसेफ स्टालिन का नाम आपको याद रखना है। चीन ने द्वितीय विश्व युद्ध में कब प्रवेश किया? ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है। सही आंसर हो जाएगा बी, 1941 में। आपको याद रखना है चीन ने 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध में भाग लिया था। देखिए, युद्ध ने युद्ध में जर्मनी के साथ चीन के पूर्व मधुर संबंधों को ठंडा कर दिया और पर्ल हार्बर पर जापानी हमले के बाद चीन औपचारिक रूप से मित्र राष्ट्रों को में शामिल हो गया और 9 दिसंबर 1941 को जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी थी। तो आपको याद रखना है कब शामिल हुआ है, 1941 में। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे महत्वपूर्ण लड़ाई कौन सी थी? ये क्वेश्चन भी आया है कई बार। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, स्टालिनग्राड की लड़ाई। ये द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे महत्वपूर्ण लड़ाई है, ये आपको याद रखना, इसका नाम याद रख लीजिए। स्टालिनग्राड की लड़ाई में सोवियत और धुरी सेना के लगभग 2 मिलियन लोग हताहत हुए और यह सदी की सबसे खराब सैन्य आपदाओं में से एक है। यह इतिहास की सबसे खूनी लड़ाइयों में से एक थी और इसे द्वितीय विश्व युद्ध की प्रमुख लड़ाइयों में से एक माना गया है। तो स्टालिनग्राड की लड़ाई आपको याद रखनी है।
द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे लंबी लड़ाई कौन सी थी? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अटलांटिक की लड़ाई द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे लंबी लड़ाई थी। देखिए, अटलांटिक की लड़ाई द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे लंबी लड़ाई थी। यह सितंबर 1939 में जर्मनी के खिलाफ ब्रिटिश द्वारा युद्ध की घोषणा के तुरंत बाद शुरू हुआ और मई 1945 में मित्र राष्ट्रों के सामने जर्मनी के आत्मसमर्पण के साथ समाप्त हुआ। तो ये अटलांटिक की जो लड़ाई है ये सबसे ज्यादा चलने वाली लड़ाई थी द्वितीय विश्व युद्ध के टाइम। नेक्स्ट देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान प्रशांत क्षेत्र में अमेरिकी रणनीति क्या थी? तो सही आंसर हो जाएगा सी, लीप फ्रॉगिंग। आपको याद रखना है क्या थी? लीप फ्रॉगिंग। देखिए क्या है लीप फ्रॉगिंग, जिसे द्वीप हॉपिंग के रूप में भी जाना जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान और धुरी शक्तियों के खिलाफ प्रशांत युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा नियोजित एक सैन्य रणनीति थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है लीप फ्रॉगिंग, आपको याद रखना है। द डेजर्ट फॉक्स उपनाम वाले जर्मन अफ्रीका कोर के कमांडिंग जनरल कौन थे? सही आंसर हो जाएगा ए, इरविन रोमेल। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, देखिए आपको याद रखना है इरविन रोमेल का नाम। फील्ड मार्शल इरविन रोमेल द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन के सबसे लोकप्रिय जनरलों में से एक थे और उन्होंने अफ्रीका कोर के कमांडर के रूप में अपनी जीत से अपने दुश्मनों का सम्मान हासिल किया। हिटलर को उखाड़ फेंकने की साजिश में फंसकर रोमेल ने 1944 में अपनी जान ले ली। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है इरविन रोमेल का नाम, ये आपको याद रखना है। द्वितीय विश्व युद्ध कितने वर्षों तक चला? ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। सही आंसर यहाँ पर इसका हो जाएगा ए, छह साल तक द्वितीय विश्व युद्ध चला था। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध छह वर्षों तक चला, यह इतिहास का सर्वविदित तथ्य है। युद्ध 1939 में शुरू हुआ जब जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया और 1945 में जापान के आत्मसमर्पण के साथ समाप्त हुआ। इसलिए सही उत्तर कितना हो जाएगा? छह वर्ष। धुरी को किस नाम से भी जाना जाता है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा 18, रोम बर्लिन टोक्यो धुरी के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, धुरी को रोम बर्लिन टोक्यो धुरी के नाम से भी जाना जाता है। यह शब्द द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इटली, जर्मनी और जापान के बीच बने गठबंधन को संदर्भित करता है। फासीवाद शासन के अधीन इटली और जर्मनी और एशिया में साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षाओं को आगे बढ़ाने वाले जापान के साथ तीनों देश अपने क्षेत्रों और प्रभाव का विस्तार करने के प्रयास में सेना में शामिल हो गए। युद्ध के दौरान मित्र शक्तियों का विरोध करते हुए रोम बर्लिन टोक्यो धुरी एक महत्वपूर्ण शक्ति बन गया था। तो ये भी आपको याद रखना है, रोम बर्लिन टोक्यो धुरी, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध की एक मुख्य धुरी शक्तियों में शामिल थे, कौन शामिल थे इनमें से? तो सही आंसर इसका हो जाएगा सी, जर्मनी, इटली, जापान। ये तीनों ही काय में शामिल थे, धुरी शक्तियों में शामिल थे। धुरी शक्तियों को बनाने वाले प्राथमिक देश नाजी जर्मनी, फासीवादी इटली और शाही जापान थे। 27 सितंबर 1940 को द्वितीय विश्व युद्ध के एक साल बाद जर्मनी, इटली और जापान ने त्रिपक्षीय संधि पर हस्ताक्षर किए, जिसने विरोधी मित्र राष्ट्रों के खिलाफ एक गठबंधन और सैन्य गठबंधन बनाया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है।
मित्र राष्ट्रों में कौन से तीन देश शामिल थे? सही आंसर यहाँ पर इसका हो जाएगा बी, रूस, चीन, ठीक है, पाकिस्तान, ये आपको याद रखना है, यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए जो क्वेश्चन है मित्र राष्ट्रों में कौन से तीन देश शामिल थे, तो सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, इंग्लैंड, अमेरिका और फ्रांस। ठीक है, तो आपको याद रखना है इंग्लैंड, अमेरिका और फ्रांस, ये किसमें मित्र राष्ट्रों में जो तीन देश शामिल है वो ये हैं। देखिए सही उत्तर है इंग्लैंड, अमेरिका, फ्रांस, ये तीनों देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों का हिस्सा थे। उन्होंने धुरी शक्तियों के विरुद्ध एक गठबंधन बनाया जिसमें जर्मनी, इटली और जापान शामिल थे। मित्र राष्ट्रों ने धुरी राष्ट्र को हराने और यूरोप में शांति और स्वतंत्रता बहाल करने के लिए मिलकर काम किया। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, मित्र राष्ट्र में कौन-कौन शामिल थे, तो इंग्लैंड, अमेरिका और फ्रांस। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान का कमांडर जनरल कौन था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, हिदेकी तोजो। आपको इनका नाम याद रखना है, हिदेकी तोजो, ये जापान के कमांडर जनरल थे। बहुत पूछा गया क्वेश्चन है ये। देखिए हिदेकी तोजो 1936 से 1944 तक सर्वोच्च सैन्य नेता थे, सैन्य नेता थे और 1941 से 1944 तक प्रधानमंत्री थे। वह जापान, जर्मनी और इटली के बीच त्रिपक्षीय संधि के प्रबल समर्थक थे। फुमिमारो कोनोए की दूसरी कैबिनेट में युद्ध मंत्री उन्हें युद्ध मंत्री उन्हें अक्टूबर 1941 में सम्राट द्वारा प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है नाम हिदेकी तोजो। ठीक है, हिदेकी तोजो जो जापान के कमांडर जनरल थे। द्वितीय विश्व युद्ध का अंतिम युद्ध कौन सा था? ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, ओकिनावा की लड़ाई। ठीक है, जो ओकिनावा की लड़ाई है ये द्वितीय विश्व युद्ध का अंतिम युद्ध था। मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए ओकिनावा की लड़ाई द्वितीय विश्व युद्ध की आखिरी बड़ी लड़ाई थी और सबसे खूनी लड़ाइयों में से एक थी। 1 अप्रैल 1945 को ईस्टर रविवार नौसेना का पांचवा बेड़ा और 1,80,000 से अधिक अमेरिकी सैनिक और यूएसए मरीन कॉर्प्स सैनिक जापान की ओर अंतिम प्रयास के लिए प्रशांत द्वीप ओकिनावा पर उतरे थे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसकी लड़ाई? ओकिनावा की लड़ाई, जो अंतिम लड़ाई थी। फ्रांस की लड़ाई के दौरान जर्मनों ने मैजिनॉट रेखा को पार करते हुए हमला किया। इसे मैगिनॉट या मैजिनॉट दोनों ही नाम से जाना जाता है। तो इस रेखा को पार करते हुए हमला किया किस पर? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, बेल्जियम पर। कहां पर हमला किया था? बेल्जियम पर। देखिए सीधे हमला करने के बजाय जर्मनों ने उत्तर की रेखा को दरकिनार करते हुए निचले देशों के माध्यम से आक्रमण किया। फ्रांसीसी और ब्रिटिश अधिकारियों ने इसकी आशंका जताई थी। जब जर्मनी ने नीदरलैंड और बेल्जियम पर आक्रमण किया तो उन्होंने एक आक्रामक मोर्चा बनाने की योजना बनाई जो बेल्जियम को पार कर मैजिनॉट लाइन से जुड़ गई। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछा गया है।
जर्मनी ने कब सोवियत संघ के साथ एक अनाक्रमण संधि अनाक्रमण संधि पर हस्ताक्षर किया था? तो सही आंसर यहाँ पर इसका क्या हो जाएगा? ए 1939 ठीक है, याद रखना है आपको कब, तो 1939 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए, जर्मन सोवियत गैर आक्रामकता संधि, जिसे नाजी सोवियत गैर आक्रामकता संधि भी कहा जाता है, जर्मन सोवियत आक्रामकता संधि, हिटलर स्टालिन संधि, मोलोटोव रिबेंट्रॉप संधि, जर्मनी और सोवियत संघ के बीच गैर आक्रामकता संधि यह द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत से कुछ दिन पहले ही संपन्न हुआ। तो, तो इस संधि को इतने नामों से भी जाना जाता है और ये अलग-अलग नामों से एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आपको ये याद रखना है। यूएसएसआर और जर्मनी के बीच युद्ध कब शुरू हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, 22 जून 1941 में यूएसएसआर और जर्मनी के बीच युद्ध शुरू हुआ था। 22 जून 1941 को सोवियत संघ पर जर्मन आक्रमण के साथ यूएसएसआर और जर्मनी के बीच युद्ध शुरू हुआ, जिसे ऑपरेशन बारबरोसा के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया, इसलिए आपको याद रखना है ऑपरेशन बारबरोसा का नाम। द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे पहले नाजी एकाग्रता शिविर का नाम क्या था? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर हो जाएगा बी, दचाऊ। आपको याद रखना है द्वितीय विश्व युद्ध में पहले नाजी एकाग्रता शिविर का नाम दचाऊ था। देखिए, दस मार्च 10 मार्च को जर्मनी ने में दचाऊ नाम से पहला नाजी एकाग्रता शिविर शिविर स्थापित किया गया। एडोल्फ हिटलर के चांसलर बनने के पांच सप्ताह से थोड़ा अधिक समय बाद इसकी स्थापना की गई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मुख्य शिविर को लगभग डेढ़ सौ शाखाओं द्वारा पूरा किया गया, जो पूरे दक्षिणी जर्मनी और ऑस्ट्रिया में बिखरी हुई थी और उन सभी को सामूहिक रूप से दचाऊ के नाम से जाना जाता था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। यहूदियों के लिए हिटलर की अंतिम समाधान योजना क्या थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, सभी यहूदियों को मिटा देना और मार डालना, ये हिटलर की अंतिम समाधान योजना थी यहूदियों के लिए। हिटलर की योजना जिसे अंतिम समाधान के नाम से जाना जाता है, सभी यहूदियों को मिटा देना और मार डालना था। इस योजना का उद्देश्य प्रलय के दौरान यहूदी लोगों को व्यवस्थित रूप से नष्ट करना था, जिसके परिणाम स्वरूप लगभग छह मिलियन यहूदियों का नरसंहार हुआ। इसमें नरसंहार के इस भयानक कृत्य को अंजाम देने के तरीके के रूप में सामूहिक सामूहिक हत्याएं, एकाग्रता शिविर और गैस कक्ष शामिल थे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अंतिम समाधान क्या था हिटलर का, ये पूछ लिया जाता है, तो आपको ये भी याद रखना है। धुरी राष्ट्रों में किसने केवल तभी आत्मसमर्पण किया जब उसके दो शहरों पर दो परमाणु बम गिराए गए? ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, सही आंसर हो जाएगा ए, जापान। जापान ऐसा राष्ट्र है जिसने तभी आत्मसमर्पण किया जब इसके दो शहरों पर दो परमाणु बम गिराए गए थे। देखिए, जापान सही उत्तर है क्योंकि यह एक एकमात्र धुरी शक्ति थी जिसने संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा हिरोशिमा और नागासाकी शहरों पर परमाणु बम गिराए जाने के बाद आत्मसमर्पण कर दिया था। अगस्त 1945 में बमबारी हुई और जापान को बिना शर्त आत्मसमर्पण करना पड़ा, जिससे प्रशांत क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध प्रभावी रूप से समाप्त हो गया। जर्मनी ने मई 1945 में आत्मसमर्पण कर दिया था, जबकि इटली ने 1943 में पाला बदल लिया था और मित्र राष्ट्रों में शामिल हो गया था। इंग्लैंड, जिसे यूनाइटेड किंगडम के रूप में जाना जाता था, मित्र देशों में से एक था और उसने युद्ध के दौरान आत्मसमर्पण नहीं किया था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। कामी केस थे, ये कामी केस क्या थे ये बताना है। सही आंसर हो जाएगा बी, जापानी आत्मघाती पायलट जो अपने विमानों को अमेरिकी जहाजों से टकराते थे वो थे कामी केस। देखिए कामी केस, कामिकेज द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापानी आत्मघाती पायलट पायलट थे जो जानबूझकर अपने विमानों को अमेरिकी जहाजों से टकराते थे। इस रणनीति का उपयोग दुश्मन को अधिकतम नुकसान पहुंचाने के लिए एक हताश के रूप में प्रयोग किया जाता था। कामिकेज पायलट अपने देश के हित के लिए अपने जीवन का बलिदान देने को तैयार थे, जिससे यहाँ जापानी सेना द्वारा अपनाई गई एक विनाशकारी और घातक रणनीति बन गई थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा गया है। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी ने रूस पर कब आक्रमण किया? सही आंसर हो जाएगा सी, 1941। जर्मनी ने रूस पर 1941 में आक्रमण किया। कोड नेम ऑपरेशन बारबरोसा के तहत नाजी जर्मनी ने द्वितीय विश्व युद्ध के सबसे बड़े जर्मन सैन्य अभियान में 22 जून 1941 को सोवियत संघ पर आक्रमण किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट बहुत पूछी जाती है, आपको याद रखना है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने 1941 में जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा क्यों की? तो सही आंसर हो जाएगा सी, पर्ल हार्बर पर हमला होने के कारण 1941 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने जापान के विरुद्ध घोषणा की थी युद्ध की। देखिए, एक दिन पहले पर्ल हार्बर पर देश के आश्चर्यजनक हमले के जवाब में संयुक्त राज्य कांग्रेस ने जापान के साम्राज्य पर युद्ध की घोषणा की। इसे अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के बदनामी भाषण के एक घंटे बाद तैयार किया गया था। तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए, इससे रिलेटेड क्वेश्चन ये भी है, जापानियों ने पर्ल हार्बर पर कब आक्रमण किया? तो यहाँ पर सही आंसर इसका हो जाएगा बी, 7 दिसंबर 1941। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, आपको याद रखना है। देखिए, पर्ल हार्बर पर हमला 7 दिसंबर 1941 की सुबह पर्ल हार्बर हवाई क्षेत्र में संयुक्त राज्य अमेरिका के नौसैनिक अड्डे के खिलाफ इंपीरियल जापानी नौसेना वायु सेवा, सेवा द्वारा एक आश्चर्यजनक सैन्य हमला था। हमले को भी जाना जाता है पर्ल हार्बर की लड़ाई के कारण संयुक्त राज्य अमेरिका को द्वितीय विश्व युद्ध में औपचारिक प्रवेश मिला था। ठीक है, तो जब तक पर्ल हार्बर पर हमला नहीं हुआ तब तक संयुक्त राज्य अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल नहीं था, लेकिन जब जापान ने पर्ल हार्बर पर हमला किया 7 दिसंबर 1941 को, तब संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल हो गया था द्वितीय विश्व युद्ध में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे सिर्फ इतना भी पूछ लिया जाएगा कि किस वर्ष संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल हुआ था द्वितीय विश्व युद्ध में, तो 1941 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा युद्धपोत कौन सा था? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, सही आंसर हो जाएगा बी यमातो। आपको याद रखना है द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे बड़ा युद्धपोत था यमातो। देखिए यमातो छप्पन सेंटीमीटर मुख्य बंदूकों से लैस, जो किसी भी युद्धपोत का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली युद्धपोत था। यमातो और यमातो और मुसाशी को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका की बहुत बड़ी नौसैनिक शक्ति का मुकाबला करने में जापान की मदद करने के लिए डिजाइन किया गया था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है यमातो का नाम, ये आपको याद रखना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिए, आपका एक लाइक बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है, इसलिए प्लीज एक लाइक जरूर कीजिए। इतिहास का सबसे बड़ा टैंक युद्ध कौन सा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी, सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी, कुर्स्क की लड़ाई। ठीक है, इतिहास का सबसे बड़ा टैंक युद्ध कौन सा था? तो कुर्स्क की लड़ाई ये सबसे बड़ा टैंक युद्ध था। देखिए कुर्स्क की लड़ाई इतिहास की सबसे बड़ी टैंक लड़ाई थी, जिसमें लगभग 6000 टैंक, 2 लाख सैनिक और 4000 विमान शामिल थे। इसने पूर्वी इसने पूर्वी मोर्चे पर जर्मन आक्रामक क्षमता के निर्णायक अंत को चिन्हित किया और 1944-45 के महान सोवियत आक्रमण के लिए रास्ता साफ कर दिया था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। और यहाँ पे सैनिक 20 लाख है ना, 20 लाख 6000 टैंक, 20 लाख सैनिक और 4000 विमान शामिल थे। आत्मसमर्पण करने वाली पहली धुरी शक्तियां कौन सा देश थे? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा बी, इटली। ठीक है, आत्मसमर्पण करने वाली पहली धुरी शक्ति वाला देश कौन सा था? तो वो था इटली। देखिए इटली हार मानने वाली पहला धुरी राष्ट्र था। इटालियन फासिस्ट पार्टी के नेताओं द्वारा फासीवादी नेता और इतावली तानाशाह बेनिटो मुसोलिनी को अपदस्थ करने के छह सप्ताह बाद 8 सितंबर 1943 को इसने मित्र राष्ट्र के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। तो 1943 आपको याद रखना है, इटली ने कब आत्मसमर्पण किया है? 1943 में। और ये पहला धुरी राष्ट्र था जिसने आत्मसमर्पण किया था। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने कब आत्मसमर्पण किया? सही आंसर इसका हो जाएगा सी 1945। ठीक है, सबसे आखिरी में जापान ने किया है, इसलिए आपको याद रखना है 1945 में। देखिए 15 अगस्त को इंपीरियल जापान के आत्मसमर्पण की घोषणा की गई और 2 सितंबर 1945 को औपचारिक रूप से हस्ताक्षर किए गए, जिससे द्वितीय विश्व युद्ध की शत्रुता समाप्त हो गई। कुछ लोगों का मानना है कि 15 अगस्त 1945 की घोषणा हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम का परिणाम थी। जुलाई 1945 के अंत तक इंपीरियल जापानी नौसेना बड़े ऑपरेशन करने में असमर्थ थी और जापान पर मित्र देशों का आक्रमण हुआ था। तो ये भी रीजन है। तो मेन आपको याद रखना है 1945 जब जापान ने क्या कर लिया था, आत्मसमर्पण कर दिया था मित्र राष्ट्रों के सामने।
नेक्स्ट देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी ने कब आत्मसमर्पण किया? सही आंसर यहाँ पर इसका हो जाएगा सी, 7 मई 1945। आपको याद रखना है 7 मई 1945 को जर्मनी ने क्या कर लिया था? आत्मसमर्पण। द्वितीय विश्व युद्ध के यूरोपीय रंगमंच की अंतिम लड़ाई और साथ ही मित्र राष्ट्रों के सामने जर्मन आत्मसमर्पण अप्रैल के अंत और मई 1945 की शुरुआत में हुआ था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि 1945 में ही जर्मनी ने क्या किया था? आत्मसमर्पण कर दिया था। युद्ध के दौरान किस जर्मन शहर पर बमबारी एक बड़ी नागरिक त्रासदी थी? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ड्रेसडेन। ठीक है, ड्रेसडेन में जो बमबारी हुई थी वो एक बड़ी नागरिक त्रासदी थी। देखिए 1945 में ड्रेसडेन पर हुए बम विस्फोट में 30,000 से अधिक नागरिक मारे गए और अधिकांश शहर नष्ट हो गए थे। तो याद रखना है आपको, ड्रेसडेन में 30,000 से अधिक नागरिक मारे गए थे, ये बहुत ज्यादा है। और कब हुआ है ये? तो 1945 में, बहुत विनाशकारी था 1945 में। द्वितीय विश्व युद्ध किस शक्ति ने जीता? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सही आंसर हो जाएगा बी, मित्र राष्ट्र। ठीक है, जो मित्र शक्तियां थी, मित्र राष्ट्र थे, उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध को जीत लिया था। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध के मित्र राष्ट्र जिन्हें 1 जनवरी 1942 को की घोषणा से संयुक्त राष्ट्र कहा जाता था, वे देश थे जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान एक साथ मिलकर धुरी राष्ट्रों का विरोध किया था। मित्र राष्ट्रों ने जर्मन, जापानी और इतालवी आक्रामकताओं को नियंत्रित करने के साधन के रूप में गठबंधन को बढ़ावा दिया था और फाइनली जीत गए थे कौन? मित्र राष्ट्र, और धुरी राष्ट्रों को हरा दिया था। अब बारी है लास्ट क्वेश्चन की, वह कौन सी संधि थी जिसने द्वितीय विश्व युद्ध को समाप्त किया? सही आंसर हो जाएगा सी, शांति संधियां। ठीक है, कुछ शांति संधियां थी जिन्होंने क्या किया था? द्वितीय विश्व युद्ध को समाप्त कर दिया था। युद्ध के समय विजयी मित्र शक्तियों, मुख्य रूप से यूनाइटेड किंगडम, सोवियत संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका और फ्रांस ने इटली, छोटी धुरी शक्तियों, रोमानिया, हंगरी, बुल्गारिया और फिनलैंड के साथ शांति संधियों के विवरण पर बातचीत की। 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति हो गई। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। यहीं पर दोस्तों हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।